चलिए एक और इंपॉर्टेंट वीक हमारे सामने और पिछले हफ्ते हम काफी वॉलेटिलिटी अस्थिरता से ब्रेसअप कर रहे थे। उठापटक के बीच कामकाज हुआ था, नेट नेट कमजोर रहा पिछला हफ्ता और इस हफ्ते एक्सपायरी, मंथली एक्सपायरी की करनी है तैयारी और जिस तरह के रिजल्ट सीजन तूल पकड़ता हुआ, रिजल्ट स्पेसिफिक शार्प रिएक्शंस आते हुए वॉलेटिलिटी शायद इस हफ्ते और बढ़ती हुई नजर आए। लेकिन चलिए हफ्ते की शुरुआत में जो क्यूज हैं आपकी स्क्रीन पर, SGX Nifty आज फिर कह रहा है 200 पॉइंट का दबाव। इस तरह के तगड़े गैप डाउन के साथ भारतीय बाजार कर सकते हैं कामकाज की शुरुआत। एशियाई पैक ऐसा ही कमजोर, अक्रॉस एशिया डेढ़ से पौने दो परसेंट सारे इंपॉर्टेंट मार्केट्स दबाव के साथ ट्रेड करते हुए। और वजह आपकी स्क्रीन्स पर, यूएस में फ्राइडे को ढाई परसेंट से तीन परसेंट का दबाव। ये जो डाउ आपकी स्क्रीन पर है ऑलमोस्ट हजार पॉइंट का प्रेशर, ये 2020 के अक्टूबर महीने में इससे ज्यादा दबाव देखने को मिला था और उसके बाद इस तरह का फॉल नहीं था इतने लंबे समय से। इस तरह की वीकनेस फ्राइडे को वहां पे देखने को मिली। अब बहाना होगा किसी ब्याज दरें बढ़ने का, लेकिन वहां के अपने रिजल्ट सीजन जो है उसमें भी दिक्कतें आती हुई, वहां पे भी शार्प रिएक्शन रिजल्ट्स के देखने को मिले, डाउ वाली कंपनीज फॉल्टर करती हुई, सब कुछ था जो यूएस में दबाव का कारण बनता हुआ। और आज सुबह दिक्कत यह है कि उस तरह के प्रेशर के बाद यूएस मार्केट्स उभरने का मूड नहीं बना रहे। आज सुबह के फ्यूचर्स भी उस दो ढाई पौने तीन परसेंट के दबाव के ऊपर आधे आधे परसेंट की यूएस मार्केट के फ्यूचर्स आज कामकाज के साथ शुरुआत होने के इंडिकेशन देते हुए। तो हमने कहां छोड़ा था और किस तरह की वीकनेस हमें डाइजेस्ट करनी है वो आपकी स्क्रीन पर। जैसे एग्जाम्पल चौंतीस छह सौ के लेवल्स पर डाउ फ्यूचर्स आज सुबह तैंतीस आठ सौ पे, तो 200 और 600, 800 पॉइंट डाउ का प्रेशर। लाइकवाइज वैसे ही आपको नैस्डैक और एसएनपी में दबाव जो डाइजेस्ट करना है वो नजर आएगा। अच्छा, इसके आगे वाली प्लेट दिखाइएगा ना, बॉन्ड यील्ड्स में ना ऐसा कुछ सिग्निफिकेंट अपटेक डॉलर इंडेक्स में, इनफैक्ट ब्रेंट थोड़ा सा कूल ऑफ होता हुआ, तो ऐसे कोई स्पेसिफिक संकेत खराब नहीं है, बस इक्विटीज से थोड़ा सा रिस्क ऑफ है। संकेत खराब के खराब तो थे ही, जस के तस बने हुए हैं, डिटोरिएट नहीं हुए ये वेरिएबल्स, लेकिन इक्विटीज में थोड़ा सा रिस्क ऑफ का मूड बन गया। और वो यूएस के रिजल्ट, रिजल्ट रीजन, सीजन हमारे भी बड़े शार्प रिएक्शन दे रहा है, लाइकवाइज यूएस में भी दे रहा है, पर मूड सेट हो गया इस हफ्ते का, दबाव भरा है अक्रॉस द ग्लोब प्रेशर के साथ काम का। जैसे मैं मूड बिगड़ा क्यों हुआ है, ऐसा क्या हो गया यूएस में, नीरज जी बताएंगे। नीरज जी क्या ये क्या हो गया? ये बाकी सब ठीक था, डॉलर इंडेक्स, कच्चा तेल, बॉन्ड यील्ड जस के तस ही है, फिर क्या हो गया?
जब ये सब खराब थे तब मार्केट क्यों चलता था?
तो इससे अच्छा तो फिर खराब ही हो जाते। हाँ।
नहीं नहीं, देखिए मार्केट में ये तमाम जो स्ट्रक्चर आप बता रहे हैं ये लास्ट वीक ही ख़राब हो गए थे।
हाँ। हाँ।
और फ्राइडे को तीन तीन परसेंट सारे इंडाइसेस गिरे थे और वीकली बेसिस पे आप आप देखिए दो दो परसेंट या दो से तीन परसेंट नैसडैक में तो तीन परसेंट की वीकली बेसिस पे भी गिरावट है।
हम्म।
तो ज़्यादातर इंडाइसेस में जहाँ नतीजे अच्छे आने के बावजूद लोग बिकवाली कर रहे हैं क्योंकि जो जो पुराना डर है ना वो नई बात कोई नहीं है इन्फ्लेशन का महँगाई का वो बहुत गहरा गया है और जहाँ जहाँ भी जिनकी जिनकी प्रॉफिट की पोजीशंस हैं वहाँ पे साफ तौर पर बुक होती हुई दिख रही है। बीच बीच में जब एक तेज़ी का माहौल बनता है इंडाइसेस ऊपर जाते हैं तो हमें लगता है कि सब कुछ ठीक हो रहा है लेकिन ठीक नहीं है। डेटा हमने लगातार कई बार बताया कि डेटा बहुत ख़राब हो चुके हैं तो इसलिए उस डर को मिटिगेट करने के लिए लोग करें। और ये हफ्ता और थोड़ा इंपॉर्टेंट दो लिहाज से यूएस क्यू वन जीडीपी के नंबर आएंगे थर्सडे को और यूरोप के भी जीडीपी नंबर आएंगे फ्राइडे को। उन दोनों से और अंदाज़ा लगेगा कि किस तरीके की इकोनॉमी की हालत है, सिचुएशन है। तो चार मई की जो बैठक होने वाली उसके लिए और एक ग्राउंड तैयार होता हुआ दिखेगा। इसीलिए बाजार में लगातार जो ग्रोथ स्टॉक है वहाँ पे तगड़ी पिटाई है। ग्रोथ स्टॉक मतलब आईटी वाले। तो आप देखिए लगातार इस हफ्ते इन सब के रिजल्ट आने हैं, <laughs> अल्फ़ाबेट के आने, गूगल के आने, ट्विटर के आने। तो मुझे लगता है कि इसी वजह से मार्केट में प्रेशर, और ये प्रेशर अभी लगता है कंटिन्यू रहेगा। चार मई तक कम से कम कंटिन्यू लगता है मुझे।